जरूरी सूचना आप सभी स्टूडेंट्स के लिए Study for Civil Services का Android आप Google Play Store में आ चुका है उसको प्लीज तुरंट इंस्टॉल कर लीजे और अगर आप Study for Civil Services के सिर्फ आप से कोई भी कोर्स, कोई भी पेडिया परचेस करते हैं तो उसमें Apply coupon अगर आप ग्यांसर जो है आप उसमें Apply करते हैं, यह coupon code है तो उसमें 20% fees तुरंट माफ हो जाएगी मतलब 20% discount तुरंट उसमें लग जाएगा ग्यांसर लिखना है, नॉर्मली ग्यांसर इसमाल लिटर में है, सब कुछ कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं सिर्फ ग्यांसर, G-Y-A-N-S-I-R इस तरह से अगर coupon code लगाते हैं आप अप में Buy करने से पहले जो Apply coupon वाले में आता है तो 20% का discount तुरंट देगा, वीडियो देखिए नमस्कार दोस्तो, एक बार फिर से आपका स्वागत है CSET preparation के इस YouTube चैनल पर दोस्तो, आज की इस वेडियो से हम लोग एक नए initiative की start कर रहे है जिसमें की maths का complete discussion किया जाएगा यह सिरीच सभी प्रकार के प्रत्योगी परिक्साओं के लिए अत्यान उप्योगी होने वाला है आप किसी भी exam की preparation कर रहे हैं चाहे PCS exam की या फिर One Day exam की यहां से आपको काफी ज़्यादा साहता मिलने वाली है तो दोस्तों वीडियो को like जरूर कर देजेगा और जो friends चैनल पर पहले बार विजिट की हैं वो subscribe करना ना भूलेंगे तो चलिए start करते हैं आज हम लोग number system के से तो सबसे पहले तो आपको यही समझना है कि number system में हम पढ़ेंगे क्या-क्या देखें number system में न मूल रूप से number के बारे में पढ़ेंगे और कुछ छोटे-छोटे points हैं जिनका discussion यहाँ पर किया जाना है तो आज की इस वीडियो में हम basic definitions की बात करेंगे कि कि किस प्रकार के definitions हमें याद रखना चाहिए जो number system में बार-बार हमारी साहता करेंगे सबसे पहला बात यह आता है कि number किसे कहते है संख्या क्या है तो देखे संख्या की बात अगर की जा है तो बस आपको इतना याद रखना है कि यह unit of maths है maths किये कि काई है जिसका use मुख रूप से या तो किसी चीज के counting में किया जाते है कोई चीज अगर count करना है तो आप number का use करेंगे या फिर किसी measurement में किया जाते है किसी level के measurement में या किसी भी चीज के measurement में किया जाते है counting का मतलब जैसे समझे मान के सली यहाँ पर मैंने ऐसे circles ड्रॉप किये और मैंने पूछा कितने circles हैं तो आप number का use करेंगे और बताएंगे यहाँ पर 3 circle है measurement जैसे मान के चले किसी आजमी की height में अपने है अब यहाँ पे इसकी height बताने तो बिना number का use की इसकी height को आप exact नहीं बता पाएंगे अगर किसी चीज का weight बताना है आपको कि इसका weight कितना है तो आप एक number को use करेंगे तभी आप इसके weight को बता पाएंगे तो उमेद है कि आपको number के बारे में चीजे आसानी से clear हो गई होंगे number unit up math है जिसका use counting और measurement में किया जाता है अब दोस्तों numbers को कई प्रकार से divide किया जा सकता है यहाँ पे लेखा है types up number है ना number कितने प्रकार के होते हैं यह जितने भी सीजे यह अपने छोटे class में इससे पहले पढ़र रखा है बस यहाँ पर चीजों को revise करने के लिए बताया जारे तिके natural number इसको कहते है प्रकृतिक संक्या हिंदी में प्रकृतिक संक्या बोलते है प्राकृतिक संक्या क्या होते हैं इसे प्राकृति में किसी चीज को अगर गिनना है तो कि आप कभी 0 से counting करते हैं नहीं आप directly count करते हैं यह नमबर इंफाइनाइट तक जाएगा तो natural number क्या होते हैं कोई भी संक्या जो एक से start होता है उसे natural number क्याते हैं अब यहां से कई बार ऐसे फार्मूले बनते हैं कि प्रथम एन प्राकृतिक संक्याओं का योग बताईए मतलब sum of first n natural number तो इसका direct formula होते हैं ब्रैकेट में n प्लस 1 अपान 2 यह प्रथम एन प्राकृतिक संक्याओं का योग होता है इसको जिदा-जिदा याद रखेगा कई ब प्राकृतिक संक्याओं मतलब first n natural number का सब होता है n bracket में n प्लस 1 अपान 2 और average की बात करेंगे तो n अपान 2 होता है और average की बात करेंगे तो n-1 अपान 2 होता है अब इसी प्राकार आगे बढ़ेंगे even number even का मतलब है sum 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 इसे कहते हैं even number ठीक अब even number जैसे यहां पर आपने देखा कि प्रथम n पुर्ड संख्या और ट्राक्टिक संख्या का योग यह होते हैं ऐसे even number की बात करेंगे तो फार्मूला याद रख सकते हैं ब्रेकेट में n प्लस 1 कभी भी आपको question दे कि प्रथम इतने संख्याओं का योग बताइए आप सीधा ज़दा यह फार्मूला यूज कीदेगा और आउसत की बात करेंगे तो आउसत आप डारेक्ट लिख सकते हैं इसे प्रकर दोस्तों odd की बात करते हैं odd numbers क्या होते हैं तो कोई भी संख्या जो दो से विभाजित नहीं होता है उसे विसम संख्या कहते हैं या फिर आप इससे याद रख सकते हैं कि कोई भी संख्या जिसका इकाई यंग कितना होता है या तो एक होगा या तो तीन या पां यहां पर और लिखे गए, मतलब सब्द लिखे हैं जिनका definition हमें समझते हैं, सबसे पहले बात करते हैं, prime number क्या होते हैं, prime को हिंदी में कहते हैं, abhajya sankhya, कोई भी ऐसी संख्या, जो या तो एक से कटेगा, या तो swim से कटेगा, उसे abhajya sankhya क्याते हैं, एक definition यह हो गया, abhajya sankhya की बात करेंगे, एक से लेके 100 तक, यहां तक abhajya sankhya की पूल sankhya होती है, 25, यह कई बड़ direct paper में question बना है, कि एक से 100 तक कितने abhajya sankhya है, 25, एक से लेके 50 तक में जो abhajya sankhya की संख्या है, यह 15, और 51 से लेकर 100 तक abhajya sankhya की बात करेंगे, तो इनकी sankhya है, 10, आ हमेशा odd होने वाली है और दो सबसे छोटी अभाजी संख्या होती है अब अभाजी के बाद यहाँ पर अगला दिखा है को प्राइम को हिंदी में कहते हैं सह अभाजी सह अभाजी क्या होते हैं कोई भी ऐसी दो संख्या जिसका HCF एक होते हैं उसे सह अभाजी कहते हैं कोई भ के बाद 11, 13, 17, 19, तो ऐसी संख्या है न, ऐसी प्राइम नंबर जिनके बीच का difference दो होता है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते, देखें, यह difference दो कहें, फिर यहाँ पर difference दो कहें, यहाँ पर difference दो कहें, इनको भाज़ नहीं है, वो क्या हो जाएगा, भाज़ जो हो जाएगा, next अगले slide पर आते, दोस्तों आप देखें, numbers को represent करने की बात करेंगे, तो एक classification और देखता है, real number और imaginary number का, देखें, imaginary number होता है, कालपनिक संख्या, तो अभी आप अपने entrance exam, मतलब जो C set, या फिर PCS के दृष्टी से C set कहा जाएगा, और आने जो one day exam, उसमें, जितना भी mathematics आप पढ़ेंगे, उन सब में real numbers की बात आएगी, तो imaginary हमारे syllabus में नहीं है, तो इसकी बात नहीं करते हैं, पीछे आपने जितने numbers पढ़े हैं, सब real number है, अब real number को दो तरीके से लिखा जा सकते हैं, with decimal, मतलब दसमलों के साथ, और without decimal, मतलब बिना दसमलों के, जो with decimal होता है, इसे आप fraction भी कहा सकते हैं, मतलब भिन, और जो with decimal, without decimal है, इसे integer कहाते हैं, मतलब पुरडांक, अभी जो integer है, जो पुरडांक है, पुरडांक तीन तरीक एक होता है positive integer मतलब धन पुरडांक जैसे 1, 2, 3 यह सब positive integer है आप इसे plus में लेखेंगे negative integer इसे आप minus में रखेंगे जैसे minus 1, minus 2, minus 3 यह चीज़े है और एक होता है zero integer मतलब zero यह तीन प्रकार से हो गया और fraction मतलब दसमलों की भी बात करेंगे तो दसमलों भी कई प्रकार कोता है तो हम लोग इसे दसमलों में पढ़ेंगे complete decimal, incomplete decimal, recurring decimal सब के बारे में विस्तार से एक एक करके चर्चा करेंगे तो यह छोटी सी class आपको कैसी लगी दोस्तों comment करके जरूर बताएगा इसमें हम लोगोंने complete definitions वाली class रखिए इसको दीरे-दीरे आगे बढ़ेंगे और जितनी भी class आपको मिलेगी न सब सूपब होगी आपको एकदम concept समझाया जाएगा to the point, topic wise फाल्दू कि इदर उदर की बाते नहीं होने वाली है तो आज की class रही इसे यहाँ पर stop करते और दोस्तों अगर आप इस प्रकार के videos निरंतर देखना चाहते हैं तो channel को subscribe जरूर कर लेजेगा और हाँ अगर PCS या फिर किसी अने exam की complete preparation करना साथ है तो आप study for civil services team के paid course को join कर सकते हैं paid course को join करने के लिए आपको कुछी नहीं करना है नीचे स्क्रीन पर दिखरें किसी भी number पर call या whatsapp करके आप जानकाली प्राप्त कर सकते हैं या फिर study for civil services का application आप इंस्टाल कर सकते हैं मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में एक नए धमाकेदार interesting session के साथ